हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी साइकोलॉजी क्लासेस में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक exam paper के बारे में जो कि है cognitive process, ठीक है, जो कि psychology का है और जो M.A. second semester का है, ठीक है ना। सेकेंड सेम लिखा है, इसका मैं बताती हूँ, ये जो M.A. second semester का है, ठीक है। तो इसमें क्या है, और 2019 का पेपर है, 2019 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे दिए गए हैं। देखो एनी एनी फाइव लिखा है तो वो थोड़ा शॉर्ट में लिख दिया है इसलिए, क्योंकि देखो ये एनी फाइव लिखा है, एनी फाइव का मतलब ये है जो इसमें टेन क्वेश्चन दिए गए होंगे। ये जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तो आपको क्या है कि ये पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये आपको टेन क्वेश्चन दिए गए होंगे। देखो दिखाते हैं, टेन में से आपको कोई फाइव करने हैं। देखो ये टेन यहाँ पे देखो, ठीक है ना, ये जो रोमन काउंटिंग लिखी है उसमें देखो रोमन गिनती लिखी हुई है जो। अब देखो यहाँ पे क्या है कि जी यहाँ पे लिखा है ना एनी फाइव के बाद ब्रैकेट में आप देख रहे हो कि five into five equal to twenty five लिखा है, ठीक है ना। तो इस, इसका मतलब ये है कि जो पाँच नंबर का एक क्वेश्चन है और आपको कोई पाँच करने हैं तो ये पच्चीस नंबर के हो गए, ठीक है। और वर्ड लिमिट तो शब्द सीमा जो है वो फिफ्टी वर्ड की है, पचास शब्द की, ओके। अब आप देख सकते हो यहाँ पे जो पहला लिखा है स्मृति, तो यहाँ पे क्या है, स्मृति को डिफाइन करना है, मेमोरी क्या है, ठीक है ना। अब इसमें दूसरा है प्रतिध्वनिक स्मृति, तो प्रतिध्वनिक स्मृति को बताना है, ठीक है ना। और जो तीसरा है प्रासंगिक स्मृति, तो एपिसोडिक मेमोरी, तो यहाँ पे ना एपिसोडिक मेमोरी को बताना है। प्रतिक्रियात्मक स्मृति, तो ये ये यहाँ पे बता सकते हो आप प्रतिक्रियात्मक स्मृति को। फिर है अर्थगत स्मृति, अर्थगत स्मृति। अब इनमें से क्या है, ये पांच हो गए हैं, इन पांच में से आपको जो भी आपको सही लगे वो आप कर सकते हो। कोई पांच करना तो कंपलसरी होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे उन्होंने आपको एक के बाद जस्ट ऑप्शन नहीं रखा है। जैसे कुछ में क्या होता है कि मान के चलो उन्होंने आपको एक क्वेश्चन दे दिया और उसकी अथवा और करके आपको दूसरा दे दिया, ठीक है। तो अगर आपको वो आ रहा है तो वो कर दो फर्स्ट वाला, अगर उसके अथवा का आ रहा है तो वो करना होता है। किसी एक को करना कंपलसरी होता है, अगर आप नहीं करते हो तो आपके वो मार्क्स आपको नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। जो पाँच नंबर है वो नहीं दिए जाएंगे उस क्वेश्चन के। तो आप क्या होता है, लघुकालीन स्मृति एवं दीर्घकालीन स्मृति में अंतर, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो differentiate between short term memory and long term memory. अब नेक्स्ट है सुपरिभाषित संप्रत्यय, वेल डिफाइंड कॉन्सेप्ट, ठीक है। नेक्स्ट है संप्रत्यय निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन। और ये नेक्स्ट है मेटाकॉग्निशन, तो मेटाकॉग्निशन है, अब यहाँ पे देखो मेटाकॉग्निशन को बताना है। और नेक्स्ट है स्मृति के संबंध में स्कीमा, तो स्मृति के संबंध में स्कीमा को समझाना है, schema in relation to memory, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो इकाई फर्स्ट दिया गया है, ठीक है ना, इकाई फर्स्ट यूनिट फर्स्ट, तो ये क्या है कि जो इकाई फर्स्ट है ना, यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन आपको दिया गया। अब जैसे जो सिलेबस होता है ना, तो सिलेबस में फाइव यूनिट रहते हैं, ठीक है? फाइव यूनिट में से आपको हर एक यूनिट से आपको एक तो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन मिलेगा करने के लिए और एक लॉन्ग टाइप, ठीक है? तो जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है वो फाइव नंबर का है, लॉन्ग टाइप है वो ट्वेल्व नंबर का है, ठीक है? तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब ये क्या है, यहाँ पे अब आप देखो, अब लॉन्ग आंसर टाइप और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की तो बात कर दी है मैंने कि एक फाइव नंबर का, एक ट्वेल्व नंबर का, ठीक है? तो एक पाँच नंबर का, बारह नंबर का। अब पाँच नंबर और बारह नंबर का होता है, पाँच नंबर और बारह नंबर का क्वेश्चन जो रेगुलर स्टूडेंट होते हैं उनके लिए होता है। अब रेगुलर स्टूडेंट होते हैं तो उनका क्या है, जो इंटरनल असाइनमेंट होता है ना, सी सी के नाम से जानते हैं जैसे, तो वो पंद्रह नंबर का रहता है और आपका जो exam paper है वो एट्टी फाइव नंबर का होता है, ठीक है। अब एट्टी फाइव नंबर का होता है, एट्टी फाइव और प्लस फिफ्टीन करोगे आप तो आपका इक्वल टू हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अब जो बच्चे प्राइवेट होते हैं तो उनका क्या है, कोई इंटरनल असाइनमेंट नहीं होता है, इसलिए उनका जो एग्जाम है वो हंड्रेड हंड्रेड नंबर का रहता है, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का होता है। तो क्या होता है कि उनके जो इंटरनल असाइनमेंट नहीं होते हैं, तो यहाँ पे जो आपका शॉर्ट टाइम क्वेश्चन जो होता है, जो फाइव नंबर का होता है, ठीक है, शॉर्ट टाइप जो क्वेश्चन है जो फाइव नंबर का होता है, और तो उनका वो क्वेश्चन जो है सिक्स नंबर का रहता है, ठीक है। अगर और आपका जो long time long term long answer type question रहता है ना, लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन होता है आपका, वो होता है आपका ट्वेल्व नंबर का, ठीक है, बारह नंबर का, और जो उनका रहता है वो होता है फोर्टीन नंबर का, ठीक है ना। तो ये फर्क होता है इसमें, तो इसलिए यहाँ पे मैंने बता दिया है प्राइवेट स्टूडेंट का फोर्टीन का होता है। अब आप देखिए, संवेदी स्मृति इसके प्रकार और प्रयोग सिद्ध विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो ये यूनिट फर्स्ट का है। देखो इन्होंने अथवा में यूनिट फर्स्ट से ही लॉन्ग आंसर टाइप का दूसरा क्वेश्चन दिया है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, लघुकालीन स्मृति को परिभाषित करें। लघुकालीन स्मृति में शामिल कूट संकेतन, संचयन और पुनः प्राप्ति प्रक्रियाओं पर चर्चा करें, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये है कि आप आराम से देख ही सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो दिख रहा है, आप देख के भी लिख सकते हो और क्वेश्चन मैंने रिपीट भी किया है, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो नेक्स्ट नेक्स्ट यूनिट देखो, यूनिट टू। तो जिस तरह यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं अथवा में करके, ऐसे वो कभी-कभी क्या करते हैं वहाँ पे भी आपको अथवा में करके दे देते हैं, ठीक है। इकाई जो आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन रहते हैं जिनकी शब्द सीमा पचास शब्द रहती है, जो लघु उत्तरीय बोलते हैं जिन्हें, ठीक है ना, और इन्हें दीर्घ उत्तरीय। तो अब आप यहाँ पे देखिए जो इकाई टू है, ऐसा इकाई टू का ये क्वेश्चन दिया है इन्होंने, देखो ये अथवा में आपको दे रखा है यहाँ पे। तो देखो क्रैक और लॉकहार्ट के स्मृति के संसाधन के स्तर मॉडल का वर्णन करें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो discuss in detail Craik and Lockhart level of processing model memory, ठीक है। अथवा में देखो, अथवा में क्या है, मैकलैंड मैकलेलैंड के समांतर वितरित प्रक्रिया मॉडल का वर्णन करें, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है इकाई थर्ड का, ठीक है, इकाई थर्ड यूनिट थ्री का है। तो यूनिट थ्री का जो क्वेश्चन है वहाँ पे देख सकते हो आप अर्थगत, अर्थगत स्मृति की विशेषता तुलना मॉडल की चर्चा करें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थगत स्मृति की प्रकृति, कार्यप्रणाली और संरचना पर विस्तार से चर्चा कीजिए। अब यहाँ पे मैंने आपको एक चीज नहीं बता पाई है कि जो अथवा है, अथवा में और कोष्टक में करके क्या करते हैं, ओ आर, ओ आर लिख देते हैं। और का मतलब ये होता है आपको अब अर्थगत स्मृति की विशेषता, तुलना मॉडल की चर्चा करें, ये क्वेश्चन है या इसके अथवा में दिया गया है अर्थगत स्मृति की प्रकृति, कार्यप्रणाली और संरचना पर विस्तार से चर्चा करें। इन दो में से आपको कोई एक करना कंपलसरी होता है। अगर आप नहीं करते हो तो आपका ये जो बारह नंबर का, ट्वेल्व नंबर का है, फोर्टीन नंबर का है, ठीक है ना, प्राइवेट रेगुलर स्टूडेंट का जो ट्वेल्व नंबर है वो उनको नहीं दिए जाएंगे, प्राइवेट स्टूडेंट के जो फोर्टीन नंबर है वो उनको नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या है, नेक्स्ट यूनिट, नेक्स्ट यूनिट है यूनिट फोर। यूनिट फोर में क्या करना होता है, यूनिट फोर में जो क्वेश्चन है संप्रत्यय निर्माण के प्रोटोटाइप सिद्धांत का वर्णन करें, ठीक है। तो प्रोटोटाइप सिद्धांत का वर्णन करें, यूनिट फोर से आपको क्वेश्चन दिया गया है जो लॉन्ग आंसर टाइप है, ठीक है। अब यहाँ पे है describe prototype model of concept formation. इसके अथवा में इन्होंने एक क्वेश्चन और दिया है, संप्रत्यय निर्माण की विधि का वर्णन करें और सुपरिभाषित एवं कुपरिभाषित संप्रत्यय के मध्य अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। अब इसके, अब इसका तो देखो आप देख सकते हो कि जो नेक्स्ट है ना, नेक्स्ट है तो यूनिट फाइव का है, ठीक है। यूनिट फाइव का मैंने बताया था जो यूनिट जो सिलेबस रहता है उसमें फाइव यूनिट रहती है और हर एक यूनिट से आपको एक तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेगा, एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। और दोनों की अथवा में एक एक होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। स्मृति को उन्नत बनाने की विभिन्न विधियों को समझाइए। देखो स्मृति को देखो यहाँ पे मैंने लिखा है, देखो ट्वेल्व ऑब्लिक फोर्टीन लिखा है, ठीक है। तो यही मतलब है कि बारह नंबर का है और चौदह नंबर का है। तो जो चौदह नंबर का है वो उनके लिए है जो प्राइवेट स्टूडेंट है, और बारह नंबर का उनके लिए है जो रेगुलर स्टूडेंट, मतलब ट्वेल्व नंबर रेगुलर स्टूडेंट के लिए, फोर्टीन नंबर प्राइवेट स्टूडेंट के लिए, ओके। तो explain different method of improving memory, okay. अब अथवा में इन्होंने लिखा है निम्नलिखित पर नोट लिखें। पहला है प्रत्यक्षदर्शी साक्ष्य, दूसरा है जीव की नोक घटना, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपके ख़त्म होते हैं, ये वाला जो पेपर है, ठीक है। तो मैंने आपको दिखा दिया है कि आपका पूरा जो पेपर है वो कैसा रहता है, किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं इसमें, तो आपको I think पूरा समझ में आ गया होगा। तब तक के लिए thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट exam paper के साथ।